हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए आज आपके साथ शेयर करूंगी कटहल की सब्ज़ी, जो मोस्टली सभी लोग की बहुत ज़्यादा पसंदीदा होती है और मेरी भी ना ये बहुत फेवरेट है। तो आज हम इसे कम तेल में, कम मसाले में बनाएंगे, जो खाने में बेहद tasty होगा और क्विक बन जाएगी ये recipe. तो देखिए फ्रेंड्स, अभी तो जो कटहल है थोड़े बड़े साइज़ के आ रहे हैं, तो इसी के हम बनाएंगे और इसे मैंने ना इस तरीके से मोटे-मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब मैं इसे डाल दूंगी कुकर में थोड़ा सा बॉईल होने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आपको कटहल की सब्ज़ी मतलब कभी नुकसान करती है या आपको डर लगता है कि इसे हम कैसे खाएं, तो इसके लिए ना कुछ टिप्स है जिसे आप फॉलो करोगे ना तो आपकी सब्ज़ी tasty भी बनेगी और आपको नुकसान भी नहीं करेगी और कम तेल में बनेगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है ना, थोड़ा सा इसको डाल के बॉईल कर लेना है। बॉईल कर लीजिए या फिर आप चाहो ना तो स्टीम भी कर सकते हो। और स्टीम करके ना जब आप इस कटहल को बनाओगे तो एकदम लेस ऑयल में इसको हम बना बना सकते हैं और ना ये अच्छे से कुक भी होता है, जो नुकसान नहीं करता है। तो देखिए जब इसे बॉईल करना है ना तो इसमें हमें कुछ चीज़ें डालनी है, ठीक है। तो इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डाल दूँगी जिससे ये बहुत अच्छा कलर ले लेगा और थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे जिससे ये कटहल हमारे फीके नहीं लगेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ फ्रेंड्स, जब भी आप कटहल को बॉईल करें ना, इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ज़रूर डाल दें। तो मैं सरसों का तेल यूज़ करती हूँ तो मैंने वही डाला है, आप जो यूज़ करते हैं ना वो डाल देना। इससे होता है क्या है फ्रेंड्स, कुकर जब कुकर में जब हम कटहल को बॉईल करते हैं ना तो ऊपर कटहल ढक्कन ख़राब नहीं होता है और हमारा कटहल बहुत अच्छे से बॉईल हो जाता है। तो जब तक वहाँ कटहल बॉईल हो रहा है, चलिए तब तक हम इसके लिए ना मसाला रेडी करते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे चार पांच प्याज ले लिए हैं। आप जितना कटहल में प्याज डालोगे ना उतना ज़्यादा ये tasty लगता है। तो मैंने यहाँ चार प्याज ले लिए, मीडियम साइज़ के हैं, और इसे ना आप लंबाई में ही कट करना। फ्रेंड्स, जब भी आप प्याज कट करते हो ना, इसका जो बीच वाला पोर्शन है ना, इसे ज़रूर निकाल लेना। बहुत सारे लोग इसे नहीं निकालते हैं और ये ना बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। इसीलिए जब भी आप प्याज वगैरह सैलेड में भी काटें या किसी वेजिटेबल्स में बन डालने के लिए भी काटें ना, आप ये बीच का जो पोर्शन है ना इसे ज़रूर निकाल दें, ये बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। तो I hope बहुत सारे लोगों को पता होगा, तो मैंने सोचा चलिए मैं आपके साथ ये वाली टिप शेयर कर देती हूँ, तो ज़रूर से आप इसे निकालिएगा। तो चलिए अब आते हैं सब्जी में। तो इस तरीके से ना मैंने चार से पाँच प्याज ले लिया है। अगर आप कम डालना चाहें तो कम भी डाल दीजिए और बारीक ना करें इसे, इसी तरह से लंबाई में काटेंगे ना तो इसके जो चंक्स सब्जी में आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है, tasty लगता है। तो चलिए इसे मैंने कट कर लिया है और ये मैं आपको दिखा रही थी कि इसे आप बिल्कुल भी यूज़ ना करें, इसे ज़रूर से आप फेंक दें, ठीक है। अब चलिए देखते हैं इसके अलावा सब्जी के लिए हमें और क्या-क्या चाहिए। हमें इसके बाद सब्जी के मसाले को रेडी करने के लिए हमें इसमें चाहिए लहसुन।
और चाहिए अदरक, ठीक है। इधर देखिए मेरा जो कटहल है वो भी अच्छे से बॉईल हो गया है, हल्का सा येलो कलर आ गया क्योंकि मैंने इसमें डाला था। और देखिए कुकर बिल्कुल भी मेरा ख़राब नहीं हुआ है, ऐसा लग रहा है कि कुकर का ढक्कन एकदम नीट एंड क्लीन है। तो इस तरीके से जब भी आप कटहल को बॉईल करें ऑयल ज़रूर डालें, ठीक है। अब चलिए अब हम सब्जी को अपने बनाते हैं। तो चलिए अब हम इसमें मैंने कढ़ाई ले ली है, इसमें मैं डाल दूँगी ऑयल। तो फ्रेंड्स कटहल की सब्ज़ी ना आप कोशिश करिएगा मस्टर्ड ऑयल में ही बनाएं, सरसों के तेल में ना इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप देख सकते हो मैंने अराउंड बहुत ही कम तेल लिया, ज़्यादा तेल नहीं लिया है मैंने, नहीं तो अगर आप कटहल को बिना बॉईल किए बनाओ ना तो काफ़ी ऑयल लगता है इस सब्ज़ी को बनाने में। तो यहाँ मैंने अदरक लहसुन को ग्रेट कर लिया है और यहाँ पे मैंने देखिए ऑयल इतना ही लिया है, ज़्यादा नहीं लिया है। अब मैं इसमें तड़के में डाल दूँगी हींग डाल दूँगी, जीरा डाल दूँगी और सॉरी मेथी, जीरा और हींग, ये तीनों चीज़ें डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और कभी भी जब आप तड़का लगाएं तो बहुत गर्म तेल में ना डालें, नहीं तो ना जो मेथी जीरा होता है वो काला हो जाता है, फिर वो अच्छा फ्लेवर नहीं देता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज को डाल दिया है और प्याज के को थोड़ा सा सौटे कर लीजिएगा। उसके बाद ही आपने इसमें हल वो जो लहसुन और जो आपने अदरक को ग्रेट करके रखा है ना वो इसमें ऐड कर देना। इकट्ठे ना डालें, नहीं तो ना ये जल्दी से जल जाएगा। और इस स्टेज में थोड़ा सा फ्राई करने के बाद प्याज के डालेंगे तो ये बहुत अच्छी सी खुशबू देगा, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और इसे कोशिश करिएगा इस तरीके से ग्रेट करके या फिर ना जो इमाम दस्ता या छोटा सा खलबत्ता होता है ना उसमें कूट कर ही डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है सब्जी में ये। तो चलिए इसे मैं थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए ऑलमोस्ट ये अच्छे से फ्राई हो गया, बहुत ब्लैक भी नहीं करना है, देखिए ट्रांसपेरेंट सा हो गया है। अब जो हमारे रूटीन के मसाले होते हैं, कुछ लोग गरम मसाला वगैरह पीस के डालते हैं तो आप वैसा भी कर सकते हो, लेकिन मैं इस तरीके से गर्मी का मौसम है तो simple and tasty तरीके tasty बना रही हूँ, जो simple है, simple मसाले से बनेगा और tasty बनेगा और गर्मियों में नुकसान भी नहीं करेगा। तो आप रूटीन के जो मसाले, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी हल्का सा ही डालना क्योंकि मैंने बॉईल करते समय भी डाला था। और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना, फ्राई कर लेना और उसके बाद इसमें हमें डालना है टमाटर। अब आप सोचोगे टमाटर कटहल में कैसा लगेगा, जी हाँ बहुत अच्छा लगता है और मैं बिना टमाटर के कटहल कभी भी नहीं बनाती हूँ। आप इसे ज़रूर ट्राई करना, इस रेसिपी को आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अब टमाटर डाला है तो नमक भी डालना ज़रूरी है ताकि हमारे जो टमाटर हैं वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं, मैसी हो जाएं, ठीक है। तो इसको डालने के बाद मैं ढक देती हूँ। उसके बाद जब टमाटर अच्छे से गल जाएंगे ना फिर मैं आपको दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए मैंने इसे चला दिया था, ढक दिया था, मसाला बहुत अच्छा कटहल का रेडी हो गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसाले की, आप देख सकते हो। अब इसके बाद जब ये अच्छे से गल गया है ना तब हम जो हमारा कटहल हमने बॉईल करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। बहुत अच्छे से कुक हुआ है, बहुत ही अच्छी सब्जी रेडी होती है।
अब फ्रेंड्स अगर आप चाहते ना तो इस बॉइल्ड कटहल को भी आप थोड़ा सा सॉटे कर सकते थे, थोड़ा सा फ्राई कर सकते थे, और ना चाहो तो ना भी, मैंने तो नहीं किया है, तो आप चाहो तो मैंने आपको ऑप्शन बता दिया, फ्राई भी कर सकते हो। बट ये बिना फ्राई के ही इतनी अमेजिंग सब्ज़ी लगती है। आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि ना ये बहुत कम मसाले में, कम ऑयल में बहुत ज़्यादा tasty सब्ज़ी बनती है। अब सब्ज़ी हमारी डन हो गई। धनिया से आप इसे गार्निश कर लीजिए अगर आप धनिया पसंद करते हैं तो। बस अब आप इसे दाल चावल के साथ, राइस के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ सर्व करिए। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये सब्ज़ी लगती है और इस समय ना बहुत मज़ा देता है खाने में। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरी simple सी tasty सी कम मसाले में कम ऑयल में कटहल की सब्ज़ी नए तरीके से बनाई है, कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब हम अपनी थाली लगा लेते हैं क्योंकि बहुत ज़ोरों से लग रही है भूख। तो आज की थाली में है मेरे रोटी, कटहल की सब्ज़ी और ये आम का मुरब्बा, जिसकी रेसिपी मैंने शेयर कर दी है। लास्ट की वीडियोस आप देख लीजिएगा, बहुत यम्मी मुरब्बा है विद स्पेशल मसाले के साथ। तो बस मेरा तो ये रेडी हो गया है, अब मैं जा रही हूँ अपना खाना एंजॉय करने के लिए। तो आप भी फटाफट से इस रेसिपी को बनाइए, खाइए, फैमिली को खिलाइए और साथ ही साथ ना ये जो मुरब्बा है इसे भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ, कल मिल फिर मिलेंगे। Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.